खबर, केंद्रीय जांच एजेंसी ई डी ने कोलकाता के कोयला घोटाला मामले में mamata banerjee के भतीजे abhishek banerjee और उनकी पत्नी रुजिरा बंदोपाध्याय को पूछताछ के लिए बुलाया है। अभिषेक को छह सितंबर को बुलाया गया है और उनकी पत्नी को एक सितंबर को पूछताछ के लिए बुलाया गया है। दोनों को बैंक डिटेल्स के साथ बुलाया गया है। तो ये बड़ी खबर इस वक्त की न्यूज़ अठारह के आनंद तिवारी की खबर के मुताबिक केंद्रीय जांच एजेंसी ई डी ने कोलकाता के कोयला घोटाला मामले में mamata banerjee के भतीजे abhishek banerjee और उनकी पत्नी को बुलाया है। बताया जा रहा है कि उनसे पूछताछ होगी। छह सितंबर को दोनों को आ, बुलाया गया। बताया जा रहा है कि छह सितंबर अभिषेक को बुलाया गया और उनकी पत्नी को एक सितंबर को पूछताछ के लिए बुलाया गया है और दोनों से कहा गया है कि वो अपनी बैंक डिटेल्स के साथ पूछताछ के लिए हाजिर हों। तो ये बड़ी खबर इस वक्त की। कोयला घोटाला मामले में लगातार abhishek banerjee, उनकी पत्नी रुजिरा का नाम सामने आ रहा था और इस सब के बीच अब ये जानकारी मिल रही है कि केंद्रीय जांच एजेंसी ई डी की तरफ से छह सितंबर को पूछताछ के लिए abhishek banerjee को बुलाया गया, उनकी पत्नी को एक सितंबर को पूछताछ के लिए बुलाया गया और दोनों से कहा गया कि बैंक डिटेल्स के साथ पहुंचे। आनंद तिवारी हमारे सहयोगी जुड़ गए। आनंद, क्या पता चल पा रहा है?
जी देखिए, पश्चिम बंगाल की राजनीति में एक बड़ा मामला आया था जो coal scam था, कोयला घोटाला था, और उस पूरे मामले की जांच पहले सी बी आई ने करी और उसके बाद ई डी ने इसमें प्राथमिकी दर्ज करी थी जो पी एम एल ए का केस था। और उसके बाद लगातार सी बी आई और ई डी ने सर्च ऑपरेशन चलाया था, बहुत सारी सीजर हुए थे और उसमें लगातार इन्हें पहले भी सम्मन देके पूछ बुलाया था, लेकिन abhishek banerjee को इस बार पेश होना पड़ेगा। छह सितंबर को उन्होंने ई डी के सामने उन्हें पेश होना। और बता दें कि जो उनकी पत्नी है रुजिरा बंदोपाध्याय, वो पहले उन्हें भी सम्मन ई डी ने किया था और बैंक डिटेल के साथ जो केंद्रीय जांच एजेंसी ई डी है उसने जो दोनों पति पत्नी है उन्हें पेश होने के लिए कहा है। जो उनकी पत्नी है उन्हें एक सितंबर को ई डी की पूछताछ का सामना करना है। करोड़ों रुपए की एक तरीके से धोखाधड़ी और मनी लॉन्ड्रिंग का पूरा मामला था, जिसमें ये तक बताया गया था कि विदेशों तक ये पूरा पैसा गया है। मनी ट्रेल जो थी उसकी पूरी जांच जो है वो ई डी कर रही थी और उस मामले में लगातार कोलकाता पश्चिम बंगाल की राजनीति में एक तरीके से काफी उठापटक हुई थी और आरोप प्रत्यारोप भी लगे थे। उस मामले में अब abhishek banerjee क्या छह सितंबर को ई डी के सामने पेश होंगे, ये बड़ा आ, सवाल है और किस तरह से पूछताछ आगे उनसे होगी और क्या बड़ी कार्रवाई उनके खिलाफ ई डी करेगी, ये देखना होगा।
जी आप शुक्रिया आनंद ये तमाम जानकारी हमें देने के लिए। तो छह सितंबर को पूछताछ के लिए बुलाया गया abhishek banerjee और एक सितंबर को पूछताछ के लिए उनकी पत्नी को। और इस बीच एक बड़ी खबर अफगानिस्तान से। अफगानिस्तान से इस वक्त की बड़ी खबर है कि तालिबान का जो महिला स्टाफ है उसको काम पर वापस लौटने के लिए तालिबान की तरफ से फरमान जारी किया गया। अफगानिस्तान पर यह बड़ी खबर इस वक्त की, तालिबान का महिला डॉक्टरों को आदेश है, जो महिला डॉक्टर्स है उनको काम पर वापस लौटने का आदेश जारी किया गया है और यह कहा गया है कि वो वापस काम पर लौटें। जिस तरीके से काबुल में धमाका हुआ उसके बाद आप डेढ़ सौ से ज्यादा लोग इस धमाके की जद में आए, कई लोग जख्मी हुए हैं और उनके इलाज के लिए अब महिला स्टाफ की कमी हो रही है क्योंकि तालिबानी राज के बीच सिस्टम पूरा चरमरा गया है। और भी अब ये